Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में जानेंगे गर्भ में लड़का होने के 10 ऐसे ठोस लक्षण के बारे में जो पुराने ज़माने से बहुत ज़्यादा प्रचलित हैं और काफ़ी हद तक ये सही भी साबित होते हैं। तो जैसे ही कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उनके मन में बहुत ज़्यादा उत्सुकता होती है जानने की कि उनके गर्भ में लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की। तो चलिए जानते हैं कि कौन कौन से वो symptoms हैं जो बेबी बॉय होने के टाइम पर ही महिला में नजर आते हैं। तो जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए जानते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो सबसे पहले माना जाता है कि जब महिला ने बेबी बॉय कंसीव किया होता है तो उनको बहुत ज़्यादा मेल जेंडर के जो फल होते हैं, जैसे कि सेब, अमरूद, केला, पपीता, इस तरह की जो चीज़ें होती है जो मेल जेंडर से जोड़कर देखा जाता है, अगर इस तरह की चीज़ें खाना बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं या फिर मेल जेंडर से जुड़ी वो सब्जियाँ खाना बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं, तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के दौरान महिला का बहुत ज़्यादा मूड स्विंग होता है, बहुत ज़्यादा उनमें चिड़चिड़ापन सा आ जाता है, उनको बात बात पर गुस्सा आता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि महिला को अगर पहले तिमाही से ही बहुत ज़्यादा यूरिन की समस्या हो रही है, उनको बार बार यूरिन आता है, बहुत ज़्यादा वो परेशान रहती है यूरिन की वजह से, तो ये भी गर्भ में लड़का होने के सटीक लक्षण माने जाते हैं। वहीं नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर महिला के यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क येलो कलर का आए और गाढ़ा आए, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि महिला अगर चलते वक्त सबसे पहले अपने दाहिने पैर को उठाती हैं या फिर उठकर जब वो बैठी होती हैं और उठती हैं तो अपने दाहिने हाथ का सहारा लेकर उठती हैं, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर महिला बाएं करवट होकर ज़्यादातर सोना पसंद करती हैं, उनको बाएं करवट सोना बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि महिला का अगर दायां जांघ हो गया, दायां पैर हो गया, बहुत ज़्यादा भारी हो जाता है pregnancy के दौरान, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं अगर महिला की जो नाभि है वो बाहर की तरफ आ जाए और नाभि में खुजलाहट महसूस हो, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है। वहीं अगर सातवें आठवें महीने में महिला के पैर में सूजन की समस्या बहुत ज़्यादा होने लग जाती है, तो ये भी लड़का होने के ही सटीक लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के दौरान महिला के टांगों में बहुत ज़्यादा दर्द हो, ऐंठन हो, झंझनाहट हो, वहीं कमर में दर्द की समस्या हो, पेट के निचले हिस्से में दर्द रहता हो, नाभि में खिंचाव महसूस हो, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं अगर महिला का जो दायां स्तन है बाएं स्तन के मुकाबले बड़ा हो जाता है, निप्पल का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है और निप्पल के आसपास उनको दाने उभरे हुए नजर आते हैं, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं नेक्स्ट सिम्टम के बारे में बात करें तो अगर महिला को बच्चे की जो हलचल है पेट के राइट साइड में ज़्यादातर फील होती है और राइट साइड में उनको बहुत ज़्यादा भारीपन सा महसूस होता है, राइट साइड वाला जो हिस्सा है पेट का उभरा हुआ नजर आता है, तो ऐसे में भी माना जाता है कि गर्भ में लड़का पल रहा है। तो फ्रेंड्स, ये दस लक्षण अगर आप में नज़र आते हैं तो इससे काफ़ी हद तक आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है और बहुत हद तक ये सही भी साबित होते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।